नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का PathFinder पर। तो दोस्तों, New Zealand ने एक बहुत ही सराहनीय कदम उठाया है और जिसके तहत New Zealand आने वाले दिनों में अपने आप को कंप्लीटली टोबैको फ्री बनाने वाला है। तो इस प्रकार से वो एक नया लेजिस्लेशन लेके आ रहे हैं जिसके तहत जो नई पीढ़ी आ रही है उन तक अब सिगरेट या टोबैको इन एनी फॉर्म नहीं पहुंचने दिया जाएगा, जो कि एक बहुत ही सराहनीय कदम है और इसकी प्रशंसा की जानी चाहिए। तो आज की इस क्लास में इसी पर हम चर्चा करने वाले हैं। तो दोस्तों, मेरा नाम Kinjal Choudhary है और मैं आप सभी का स्वागत करता हूं PathFinder पर। आप मुझसे मेरे टेलीग्राम चैनल पर जुड़ सकते हैं जहां पर लेक्चर के बाद आपको पीडीएफ अपडेट्स मिल जाएंगे। साथ ही साथ नीचे कमेंट सेक्शन में अगर आप देखें तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक है, तो आपके मन में कोई भी क्वेरी है विद रिस्पेक्ट टू सब्सक्रिप्शन तो वो आप वहां पर पोस्ट कर सकते हैं। और सब्सक्रिप्शन की बात हो रही है तो आपको बताना चाहूंगा दोस्तों, आज बस एक जरूरी अनाउंसमेंट है, बस आज के लिए अगर आप एक साल या उससे अधिक की सब्सक्रिप्शन लेंगे तो आपको छह महीने की सब्सक्रिप्शन फ्री मिलेगी। तो एक्स्ट्रा सब्सक्रिप्शन छह महीने की फ्री मिलेगी ऑन परचेजिंग वन ईयर और अबव सब्सक्रिप्शन। तो बस आज के लिए ही ये वैलिड है क्योंकि Unacademy आज छह साल की हो रही है। तो दोस्तों, न्यूज में क्या है? न्यूज में है New Zealand ने अनाउंस किया है बैन ऑन स्मोकिंग। तो दोस्तों इफेक्टिव बैन है क्योंकि कुछ कैवियाट्स हैं, उस पर भी हम चर्चा करेंगे। तो होने क्या वाला है कि आने वाले दिनों में एक एज लिमिट तय कर दी जाएगी, तो उस एज से कम जो भी बच्चे हैं, इस वक्त तो बच्चे ही हैं, तो वो सिगरेट परचेज नहीं कर पाएंगे और धीरे धीरे ये एज लिमिट बढ़ाती जाएगी सो that ये बच्चे जब बड़े होने लगेंगे तब भी उन तक सिगरेट ना पहुंच पाए। यानी कि आज जो यंग टीन है उन तक कभी भी सिगरेट नहीं पहुंचेगी। और ये लॉ में मोर और लेस दोनों साइड जो भी है पार्लियामेंट में, दोनों में सहमति हो चुकी है और ये लॉ आने वाला है। तो यही न्यूज में हर जगह आपको देखने मिलेगा। तो इस न्यूज की जो की हाईलाइट्स क्या है दोस्तों, तो वहां की जो हेल्थ मिनिस्टर हैं, एसोसिएट हेल्थ मिनिस्टर हैं आयशा विरॉल, उन्होंने कहा है कि हम हमें उनको इंश्योर करना है कि वहां के जो लोग हैं वो कभी स्मोकिंग स्टार्ट ही ना करें, क्योंकि ऐसा कोई एज नहीं होता ये सेफ एज है अभी स्मोक कर लो, बाद में जब बड़े हो जाना तब छोड़ देना, ऐसा तो होता ही नहीं है। क्योंकि स्मोकिंग से कैंसर होता है, कर्क रोग होती है, कर्क रोग होता है, ये हम सब जानते हैं। तो इसीलिए उनका पर्पस है कि ऐसा लॉ लेके आए कि जो आज बच्चे हैं वो कभी भी सिगरेट ना पिएं और इस प्रकार से New Zealand आने वाले दिनों में टोबैको फ्री हो जाए। तो लेजिस्लेशन की अगर हम बात करें तो इसमें अगर आप देखें तो जो लेजिस्लेशन है तो 2023 तारीख रखी गई है जब से ये इंप्लीमेंट होगा। तो अभी ये 2023 है, हो सकता है कुछ इसमें अभी फर्दर डिस्कशन हो, लेकिन प्रपोज किया गया है 2023 वो तारीख होगी। एंड इसमें इंश्योर किया जाएगा कि वैसे तो वहां पे लीगल एज 18 साल है, लेकिन इंश्योर किया जाएगा कि जो भी दिसंबर 31 2004 के बाद जन्म लिए हैं वो कभी भी सिगरेट नहीं पी पाएंगे। तो होगा यूं दोस्तों, तो इसमें रेस्ट्रिक्शंस लगाए जाएंगे। तो सबसे पहले तो 2024 में क्या किया जाएगा, जो नंबर ऑफ ऑथोराइज्ड सेलर्स हैं सिगरेट के उनको कम किया जाएगा। उसके बाद 2025 में सिगरेट में जो निकोटिन कंटेंट है वो निकोटिन कंटेंट को कम किया जाएगा और 2027 ऑनवर्ड्स माना जा रहा है कि totally smoke free generation create हो जाएगी। तो इसके लिए क्या होने वाला है दोस्तों, आपको बताना चाहूंगा मैं कि जो एज लिमिट है जो आप अगर देखें तो 2023 से इंप्लीमेंट किया जाएगा। तो 2023 में जो 2004 या उससे पहले जन्म लिए हैं वो तो 18 साल के हो चुके होंगे, लेकिन जो 31 दिसंबर 2004 के बाद जन्म लिए हैं वो करीबन आप देखें तो 18 साल के उस वक्त तक नहीं हुए होंगे। तो 2004 की जो एज लिमिट है दोस्तों, तो ये एनफोर्स करवाई जाएगी कि 2004 या उसके बाद जो जन्म लिए हैं उन तक कभी सिगरेट नहीं पहुंचे, क्योंकि बाकी लोगों को आदत हो चुकी है तो उनको सिगरेट छोड़ना मुश्किल होगा। हालांकि उनके लिए भी यहाँ पर आपको जैसा मैंने बताया इलाज किया गया है कि सिगरेट में निकोटिन कंटेंट कम किया जाएगा, सिगरेट का बेचना भी धीरे धीरे मुश्किल होता जाएगा और फिर Smoke Free Generation तो हम New Zealand तो क्रिएट करने में सक्षम हो जाएगी। तो बहुत ही हिस्टोरिक स्टेप है स्मोक फ्री फ्यूचर के लिए। तो जो 2004 या उसके बाद जन्म लिए हैं वो कभी सिगरेट परचेज नहीं कर पाएंगे। और क्या होगा, हर साल के साथ 2024 में आप देखेंगे तो ये एज लिमिट इस प्रकार से इंक्रीज करती जाएगी, क्योंकि 18 नहीं होगा, 2024 में ये 18 है, 2025 में 19 साल की लिमिट लगा दी जाएगी, 2026 में 20 साल की लिमिट लगा देंगे, 2027 में 21 साल लगा देंगे। तो इस प्रकार से एज लिमिट बढ़ती जाएगी। तो ऐसा कभी नहीं हो पाएगा कि जो आज बच्चे हैं वो बड़े होने के बाद भी उन तक सिगरेट नहीं पहुंचेगी। तो दोस्तों अगर हम New Zealand की बात करें, स्मोकिंग रेट्स की बात करें, तो New Zealand में वैसे तो स्मोकिंग रेट कम हुई है। 2018 में करीबन 11.6% लोग हैं जो कि डेली स्मोक करते हैं। ये आज से 10 साल पहले 18% से भी ज्यादा ये नंबर था, तो कम हो रहा है। लेकिन दोस्तों वहां पे जो माओरी पीपल हैं और साथ ही साथ जो पैसिफिका पीपल हैं, इनमें काफी ज्यादा स्मोकिंग रेट्स देखने मिल रही है। स्पेशली माओरीज में इनमें 29% स्मोकिंग रेट है। तो माओरी आपने शायद काफी ज्यादा देखा होगा पिक्चर वगैरह में या क्रिकेट मैच के पहले, या फिर New Zealand टीम को अगर आपने फॉलो किया है तो उनका कुछ स्टेप्स होते हैं रग्बी वगैरह में जो करते हैं, तो यहीं से इंस्पायर्ड है। तो माओरी पीपल कौन होते हैं? तो ये इंडिजिनस पॉलिनेशियन पीपल हैं, पॉलिनेशियन पीपल हैं जो कि आप देखें तो वहां से New Zealand में आए थे 1320 1350 में और अब New Zealand में रहते हैं। तो ये इंडिजिनस पीपल हैं पॉलिनेशिया के। तो आप देख सकते हैं, ये आप देख सकते हैं पैसिफिक आइलैंड के कुछ आइलैंड्स हैं जो कि आपको देखने मिल रहा है यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो यहीं पर दोस्तों जो इन आइलैंड से आए हैं तो उनको कहा जाता है पैसिफिका पीपल। तो आप देख सकते हैं पैसिफिका पीपल आपके तस्वीर में दिख रही है, New Zealand की प्राइम मिनिस्टर है, उनके साथ दोनों तरफ पैसिफिका पीपल हैं। तो ये आए हैं समोआ, टोंगा, कुक आइलैंड्स, तो इन सब से आए हुए हैं। टोंगा, कुक आइलैंड, समोआ, इन सबसे New Zealand में ये लोग आए थे, तो इन्हीं को कहते हैं पैसिफिका पीपल। तो इनमें भी स्मोकिंग रेट रिलेटिवली हायर है।
तो इसके सिवा दोस्तों अब सवाल उठ रहा है जो सिगरेट रिटेलर हैं, जो बेचते थे उनका क्या? तो अब तक New Zealand में 8000 करीबन सिगरेट रिटेलर्स हैं और ये अगर आप देखें तो टोबैको प्रोडक्ट्स अलग अलग प्रकार से बेचते हैं, लेकिन आने वाले नए रूल के तहत क्या हो जाएगी, इनकी संख्या कम करके बस 500 हो जाएगी और 2025 के बाद से इनको जो सिगरेट्स भी बेचने होंगे वो लो निकोटिन लेवल वाले बेचने होंगे। तो इस प्रकार से, और वो भी उन्हीं को बेच सकते हैं जो कि अंडर दी लॉ प्रोहिबिटेड नहीं है, यानी कि 18 साल से बड़े हो चुके हैं तो उनको आदत है, तो उनको भी कौन सी सिगरेट मिलेगी जो कि आप देखें तो लो निकोटिन लेवल की होगी। यही सरकार ने कह दिया है कि अगर इस प्लान को इंप्लीमेंट करेंगे तो 5 billion dollar in future health expenditure New Zealand बचा पाएगी। लेकिन जो बिजनेस ओनर्स हैं, जिनका बिजनेस का नुकसान होने वाला है, उनसे एक बैकलैश देखने मिल रहा है। तो यहां पर गवर्नमेंट ने साफ साफ कह दिया है कि आपका जो बिजनेस का नुकसान होगा उसको हम कंपनसेट नहीं करेंगे, उसकी भरपाई आपके नुकसान की गवर्नमेंट नहीं करने वाली है। और गवर्नमेंट ये भी कह रही है कि हम इंश्योर करेंगे कि जैसे ही ये बैन लगेगा वैसे ही ब्लैक मार्केट एक्टिवेट हो जाएगी, तो वो ब्लैक मार्केट मजबूत ना हो पाए, वो उसकी राइज ना हो पाए, उसको भी कर्व करने के लिए वो प्रयासरत रहने वाले हैं। इसके सिवा दोस्तों आपको कहना चाहूंगा कि New Zealand में एक वेपिंग का ट्रेंड काफी बढ़ गया है। कुछ इस प्रकार से आप देख रहे हैं जैसा तस्वीर में ई सिगरेट्स स्मोक किया जाता है, तो इसमें आप देखें तो वेपर के थ्रू निकोटिन डिलीवर होता है बॉडी में। तो इस प्रकार से यंगर जनरेशन्स में सिगरेट का ऑल्टरनेटिव की तरह इसको देखने मिल रहा है। New Zealand हेल्थ अथॉरिटीज लेकिन जानती है इस बात को कि वेपिंग हार्मलेस नहीं है एंड ऑलरेडी रिसर्च आ चुकी है कि वेपिंग से भी आप देखें तो कैंसर होता है, तो ई सिगरेट लिक्विड भी उतनी ही खतरनाक है। लेकिन New Zealand 2017 से कह रही है कि वेपिंग एक पाथवे की तरह प्रमोट किया जा रहा है कि जो सिगरेट पीते हैं वो सिगरेट छोड़ के वेपिंग पर आए और फिर धीरे धीरे इसको छोड़ दें। हालांकि vaping is risky, it causes cancer, इसके बावजूद अभी 4-5 दिन पहले की न्यूज है, आप देख सकते हैं इसको यूएसएफडीए की अप्रूवल मिल गई है। इंडिया में तो अच्छी बात क्या है, vaping is also not allowed, हमने वेपिंग को भी बैन करके रखा है। E cigarettes is also banned in India. और आप देख सकते हैं लैंसेट पब्लिक हेल्थ में भी आया है कि e cigarette ban in India एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पब्लिक हेल्थ डिसीजन है जो कि हमने लिया है। लेकिन दोस्तों इंडिया में अभी भी टोबैको कंजम्पशन रेट काफी हाई है और स्पेशली अगर आप देखें तो इंडिया में जो स्मोकिंग है वो क्विट क्विट रेट अगर आप देखें तो लोग क्विट जल्दी नहीं कर रहे हैं, तो क्विटिंग बहुत कम है इंडिया में। तो इसीलिए बहुत जरूरी है इस प्रकार का कुछ फैसला अब भारत को भी लेना चाहिए। जाहिर सी बात है बहुत सारे हमारे टोबैको फार्मर्स हैं, उनकी जीवनी भी इसी पर टिकी हुई है, तो उनका सबको बैलेंस करके हमें भी इस स्टेप में कुछ मूव करना अब चाहिए, अब ये वक्त आ चुका है। तो दोस्तों आई होप आपको आज की क्लास पसंद आई हो एंड पसंद आई हो तो लाइक जरूर करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। PathFinder चैनल को अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो किस बात का इंतजार है, जल्दी से जाइए जाके सब्सक्राइब कीजिए, जल्दी जल्दी जाइए बटन दबाइए। तो दोस्तों आपको बताना चाहूंगा Unacademy आए तो आप जब KC10 code use करेंगे तो इससे आपको मेरी मेंटरशिप मिलती है, हैंड होल्डिंग मिलती है, गाइडेंस मिलती है और जो मेरी गाइडेंस है वो सारे subjects of GS, SA and geography optional को कवर करती है। तो KC10 is the code. And साथ ही साथ आपको बताना चाहूंगा एनुअल प्राइस हाइक होने वाला है, एक प्राइस हाइक हो चुका है 9 दिसंबर को, एक 16 दिसंबर को फिर से दाम आप अगर देखें तो जीएस ऑप्शनल कॉम्बो की कीमत है दोस्तों, ये आप देख सकते हैं 3000 से और बढ़ेगी। तो आप देख सकते हैं 1 ईयर जीएस ऑप्शनल कॉम्बो की कीमत है इकसठ हजार सात सौ चार रुपए और उसके बाद एक मेगा प्राइस हाइक भी होने वाली है, उसकी तारीख अभी बताई नहीं गई है लेकिन तय है। तो आप जल्दी से जाएं, उस हाइक के पहले KC10 code का इस्तेमाल करें और Unacademy सब्सक्रिप्शन लें। इसके सिवा दोस्तों अगर आप प्लस जीएस लेते हैं, ऑप्शनल कॉम्बो नहीं है, बस प्लस जीएस लेते हैं, तो इसकी एक साल की सब्सक्रिप्शन की कीमत है पचास हजार रुपए और जल्दी 16 दिसंबर के बाद बावन हजार रुपए हो जाएगी और फिर मेगा प्राइस हाइक भी होने वाली है। हो सकता है इसकी कीमत बढ़ के सत्तावन हजार सात सौ चार रुपए तक पहुंच सकती है। तो इसलिए इस मेगा प्राइस हाइक के पहले जाएं, जाके Unacademy सब्सक्रिप्शन लें, use the code KC10 for it. And again दोस्तों UPSC CSE combat है, KC10 code का इस्तेमाल करें और एनरोल करें। इस संडे को है दोस्तों 4 करोड़ से ज्यादा की स्कॉलरशिप पूल है, तो इसका फायदा उठाएं। साथ साथ फ्री टेस्ट सीरीज है जैसा आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, तो इसके माध्यम से आप हमसे जुड़ सकते हैं। और साथ ही साथ लोन की भी अवेलेबिलिटी हम कर रहे हैं, तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लिंक देखेंगे तो उसको फिल करें और लोन भी आपको अवेलेबल हो जाएगी। Zero interest rate, zero percent interest rate, no processing fee, 2 घंटे में अप्रूवल वाला लोन है, तो इसका फायदा आप उठा सकते हैं। साथ ही साथ दोस्तों आप देख सकते हैं आइकनिक सब्सक्रिप्शन की भी बेनिफिट है, तो वो सब आप फायदा उठाएं। 2 साल की प्लस सब्सक्रिप्शन की कीमत चौंसठ हज़ार आठ सौ रुपये है, 2 साल की आइकनिक की कीमत एक लाख चार हज़ार एक सौ पचहत्तर रुपये है, 1 साल की ऑप्शनल की कीमत चौबीस हज़ार सात सौ पचास रुपये है। तो UPSC CSE बैचेस भी 15 दिसंबर से स्टार्ट हो रहे हैं, तो इनका हिस्सा भी आप ज़रूर बने। एंड आई होप आपको आज की क्लास पसंद आई हो। Thank you so much for joining, have a great day and let's crack it.